नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी मित्रों का एक बार फिर से हमारे इस chanakya neeti के एक और ज्ञानवर्धक और नॉलेजेबल वीडियोस में। दोस्तों, अगर जिस महिला के ये तीन अंग बड़े होते हैं तो वहाँ पर बर्बादी निश्चित तौर पर आती है, यहाँ तक कि महाभारत तक छिड़ जाती है। पुरानी मान्यताओं के अनुसार ऐसी महिला सैकड़ों गांव को बर्बाद कर सकती है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम महिलाओं के जिन तीन अंगों के बारे में बात करने वाले हैं उसके बारे में आप भी जानकर चौंक जाएंगे। पुरानी मान्यताओं के अनुसार अगर जिस घर में या आपके आस पड़ोस में इस तरह की महिला दिखाई देती है तो आपको तुरंत समझ लेना चाहिए कि आपके साथ कुछ भी हो सकता है। दोस्तों, मिली जानकारी के अनुसार महिला के ये तीन बड़े अंग चिंता का विषय माने जाते हैं। आपको बता दें, सामुद्रिक शास्त्र में महिलाओं का रंग और उनकी बनावट के बारे में संपूर्ण जानकारी भी मिलती है। ऐसे में उनका स्वभाव और चरित्र देखकर उस महिला का व्यक्तित्व और स्वभाव का पता लगाया जा सकता है। ऐसे में हम यह जानते हैं कि महिलाओं में वो तीन अंग सबसे बड़े कौन से हैं जिसके कारण महाभारत तक हो जाती है, हो जाते हैं सैकड़ों गांव बर्बाद। तो चलिए जानते हैं दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे महिलाओं के उन्हीं अंगों के बारे में। मित्रों, नंबर एक है खूबसूरत घना और लंबा बाल। शास्त्रों के अनुसार जिस महिला का बाल अगर कमर से नीचे जाता है तो यह भी शुभ लक्षण नहीं होता। ऐसी महिला नकारात्मक ऊर्जा को आकर्षित कर सकती है। जिस महिला के कमर से नीचे घने और लंबे बाल होते हैं तो उन्हें कई सारी मुसीबतों का सामना करना पड़ सकता है। वहीं पुरुष भी ऐसी महिला पर आकर्षित होते हैं। अगर ज्योतिष शास्त्र की बात करें तो कमर से नीचे बाल होना आपको बर्बाद कर सकता है, इसीलिए कमर से नीचे बाल नहीं होना चाहिए। और मित्रों, नंबर दो है महिलाओं में बड़े-बड़े कूल्हे होना। अगर हम समाज की बात करें तो किसी भी महिला के बड़े-बड़े कूल्हे होना भी अच्छा नहीं होता। बड़े कूल्हों वाली महिला भले ही मन से पवित्र हो, लेकिन सामने वाला व्यक्ति आपको गलत नजरिए से देख सकता है और समाज भी ऐसी महिला को सही ढंग से नहीं देखता। इसलिए हर महिला के कूल्हे सीमित मात्रा में ही होने चाहिए, न ज़्यादा बड़े और ना ही छोटे। हालांकि कई महिलाएं जानबूझकर अपने कूल्हों को बड़ा करती हैं, लेकिन बाद में उन्हें बहुत पछतावा होता है। आप ऐसी गलती भूल कर भी ना करें। और मित्रों, नंबर तीन है महिलाओं में बड़े बड़े स्तन होना। अगर जिस महिला के बड़े स्तन होते हैं तो यह भी शुभ लक्षण नहीं होता। पुरानी मान्यताओं के अनुसार ऐसी महिला भले ही मन से पवित्र हो, लेकिन दूसरों की नज़रों में इन्हें लोग गलत नज़रिए से देखते हैं। कई पुरुष तो ऐसी महिला को वासना की दृष्टि से देखते हैं, जो कि अच्छा नहीं होता। अगर हम डॉक्टर्स की माने तो महिलाओं के बड़े बड़े स्तन होना किसी बड़ी बीमारी होने की शिकायत हो सकते हैं। और मित्रों, नंबर चार है ज़्यादा खूबसूरती। किसी भी महिला का खूबसूरत होना लाजमी है। दुनिया में हर महिला ईश्वर से ये कामना करती है कि काश मैं भी खूबसूरत होती। लेकिन क्या आप जानते हैं, महिला का हद से ज़्यादा खूबसूरत होना भी अच्छा नहीं माना जाता। महिला की खूबसूरती और उसका चाल चलन सैकड़ों गांव बर्बाद कर सकता है और यह वारदात हो भी चुकी है। इसीलिए महिलाओं का ज़्यादा खूबसूरत होना भी खतरनाक माना जाता है। इतिहास गवाह है, महिला की खूबसूरती के कारण ही कई युद्ध हुए हैं। तो मित्रों, हमारा आज का ज्ञानवर्धक और नॉलेजेबल वीडियो बस यहीं तक था।